हेलो फ्रेंड्स, मैं सम्राट सर। आज की इस video में आप जानेंगे कि स्नातक पार्ट वन की प्रैक्टिकल परीक्षा दो नंबर से, यानी ये दो नंबर से आयोजित होने वाली प्रैक्टिकल परीक्षा किस सेशन की है। अगर आप बीएनएमयू के स्टूडेंट हैं तो आप लोगों की परीक्षा, प्रैक्टिकल परीक्षा दो नंबर से आयोजित की जाएगी। बीएनएमयू के अंतर्गत जितने भी कॉलेज आते हैं उसमें अगर आपने एडमिशन कराया है तो आपकी परीक्षा दो नवंबर से होगी। आपने एडमिशन कब कराया है तो जान लीजिए कि अगर आपने 2017 में एडमिशन कराया है, आपका पार्ट वन का सेशन 2017-18 है, यानी आप 2017 में एडमिशन कराए और 2018 के एग्ज़ाम में सम्मिलित होते, लेकिन अभी तक फॉर्म भराई नहीं हुई है। आप लोगों के मन में यह भी कन्फ्यूजन होगा कि अभी तो फॉर्म भराई ही नहीं हुई है तो प्रैक्टिकल कहाँ से होगा। तो आप लोग कंफर्म हो जाइए कि फॉर्म भराई अभी नहीं हुई है, आपका सेशन सत्रह अठारह है, तो फॉर्म भराई से पहले, मतलब परीक्षा से पहले ही प्रैक्टिकल इस बार लिया जा रहा है। यानी आप 2017 में एडमिशन करा चुके हैं तो आप लोग प्रैक्टिकल में आकर के सम्मिलित होइए। और यहाँ पर उसी से संबंधित न्यूज़ जो हिंदुस्तान खबर में प्रकाशित की गई है उनको आप विस्तृत रूप से जान सकते हैं। भूपेंद्र नारायण मंडल विश्वविद्यालय ने पहली बार परीक्षा फॉर्म भरने से पहले प्रैक्टिकल की परीक्षा लेने का निर्णय लिया है। राजभवन के निर्देश पर सत्र नियमितीकरण की दिशा में उठाए गए कदम के तहत प्रैक्टिकल परीक्षा की तिथि घोषित कर दी गई है। बीएनएमयू ने दो नवंबर से स्नातक पार्ट वन दो हज़ार अठारह के प्रैक्टिकल परीक्षा की तिथि घोषित किया है। परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर नवीन कुमार ने बताया कि दो नवंबर से आयोजित स्नातक प्रथम खंड 2018 की प्रैक्टिकल परीक्षा के लिए विश्वविद्यालय अंतर्गत सभी अंगीभूत कॉलेज और अस्थायी संबंधन प्राप्त कॉलेज में परीक्षा केंद्र बनाया गया है। परीक्षा नियंत्रक ने बताया कि प्रैक्टिकल की परीक्षा छात्र अपने वर्ग क्रमांक के आधार पर देंगे। उन्होंने कहा कि परीक्षक छात्रों के वर्ग क्रमांक के आधार पर ही कॉपी का मूल्यांकन करेंगे। प्रैक्टिकल परीक्षा के बाद लिखित परीक्षा आयोजित की जाएगी, यानी आपके प्रैक्टिकल लिखित परीक्षा से पहले ली जाएगी। तो आप लोग अपने कॉलेज जाकर के पता कीजिए, आपका प्रैक्टिकल आपके अपने कॉलेज में ही होगा कि किसी अन्य सेंटर पर होगा। तो इस प्रकार से आप जान चुके हैं कि आप बीएनएमयू के स्टूडेंट हैं और 2017 में एडमिशन कराए हैं, आपका सेशन सत्रह और अठारह है, तो आप लोग प्रैक्टिकल कब से देंगे। अगर यह video पसंद आए तो इस video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बीएनएमयू से संबंधित किसी भी न्यूज़ को सबसे पहले प्राप्त करने हेतु मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। video देखने के लिए धन्यवाद।